यहाँ पर पहली बात तो इस एग्ज़ाम के बारे में आप सभी लोगों को पता है कि मैं बहुत ज़्यादा डिस्कस उस पर नहीं करना चाह रहा हूँ। बस स्ट्रैटेजी इसकी क्या होनी चाहिए, बेसिकली आप सभी को पता है कि थ्री मंथ्स का जो टाइम पीरियड हमारे पास है उसमें इतना ह्यूज सिलेबस, ये अपने आप में सफिशिएंट है एक साइकोलॉजिकल प्रेशर डालने के लिए किसी भी एस्पिरेंट पे, किसी भी स्टूडेंट पे, इतने कम समय में ये सिलेबस कैसे कवर किया जाए। तो इसीलिए शायद आप यहाँ पर जुड़े भी होंगे कि किस तरीके से हम इस पे काम करें, कैसे ये सिलेबस पूरा हो। और सिलेबस पूरा होना करना ही मोटिव नहीं है यहाँ पर, यहाँ पर नहीं, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सबसे पहला फोकस स्मार्ट स्टडी, किस तरीके से हम स्मार्टली इस पे वर्क करेंगे, इस बात पे फोकस होना चाहिए। और आप हमसे, हमारी टीम से एसोसिएटेड हुए हैं तो ये काम हमारा है, इसको आप, आप हम पर छोड़ दीजिए किस तरीके से हमें इस कोर्स को पूरा करना है, किस तरीके से इसको हम कराएंगे। और बुक्स के लिए कई स्टूडेंट्स की क्वेरी होती है कि हम बुक्स क्या लें। मैं केवल मैथमेटिक्स पोर्शन को डील कर रहा हूं तो केवल मैं मैथमेटिक्स के रिगार्डिंग ही बात करूंगा, बाकी सारे अनदर फैकल्टी अपने रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट में आपको बताएंगे। मैथमेटिक्स में आपने सिलेबस देखा होगा, डिटेल्ड सिलेबस, जितने सारे बुक्स यहाँ पर हैं, अगर आप उन सभी बुक्स को पढ़ने लगें तो दो साल तो आपको चाहिए, मिनिमम टू इयर्स आपको चाहिए, तभी आप उनको पूरा कवर कर पाएंगे। सो, और बुक्स के लिए मैं बहुत सारे आपको ऐसे इतने सारे बुक्स के नेम बता दूं, आप उसका वो ख़रीद के भी लाएं, वो खाली आपके स्टडी टेबल पे पड़े रहेंगे, इतने कम समय में होने वाला है नहीं। फिर भी अगर प्रैक्टिस के लिए आपको चाहिए, थोड़ा बहुत कई स्टूडेंट्स होते हैं कि हमें बुक चाहिए ही, तो आपके जो ग्रेजुएशन के जो भी बुक्स हैं, एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं लेना है, ग्रेजुएशन के जो बुक्स हैं उसको आप एज ए टेक्स्ट बुक आप हेल्प ले सकते हैं, अदरवाइज़ उसकी भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि समय बहुत कम है, इतने कम समय में बुक्स पढ़ने का ये समय नहीं है। तो आप हमारे क्लासरूम के नोट्स, हमारे क्लासेज और हमारे जो असाइनमेंट्स हैं इसको करिए, सफिशिएंट है। मैं इस बात को फिर से रिपीट कर रहा हूँ, कई स्टूडेंट्स इसमें पुराने भी होंगे। तो इससे पहला वाला जो एल टी बैच था जो हमने यहाँ पर डिस्कस करा था, तो उसको भी मुझे पढ़ाने का मौका मिला था। उसमें मैं बार-बार कहता भी था, उस बैच में हमने करा ये था कि एलटी और लेक्चरर कंबाइंड वो बैच हमने लिया था। तो लेक्चरर का लेवल थोड़ा सा हाई हम पिक करते थे, तो मैं वहाँ पर बोलता भी था कि एलटी में बहुत डेप्थ में जाने की ज़रूरत नहीं है, इतना सफिशिएंट है। कई स्टूडेंट्स होते हैं उनको उस समय वो चीज़ समझ में नहीं आती, लेकिन आप प्रीवियस ईयर के कोई भी एग्जाम उठा कर देख लीजिए एलटी के, तो उसकी डिमांड है ही नहीं। हर एग्जाम की डिमांड अलग-अलग होती है, आपको उसकी डिमांड के अकॉर्डिंग ही अपनी स्ट्रैटेजी भी चेंज करनी पड़ती है। तो यहाँ पर किस लेवल पे किस टॉपिक को कितना टच करना है, किस टॉपिक को कितना डीप टच करना है, डीप स्टडी करनी है, वो सारा कुछ आपको यहाँ पर करा दिया जाएगा। तो इसका लोड आपको लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत है नहीं। सो ये और मैं सीधे टॉपिक पे आता हूँ।
क्योंकि समय सबके लिए इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर कोई इस तरीके का भाषण सुनने के लिए स्पेशली नहीं आया होगा। तो हम यहाँ पर जो डिस्कस करने वाले हैं स्टार्टिंग में, वो सेट थ्योरी पे मैं थोड़ा सा हल्का सा फोकस कर रहा हूँ। ऑल्दो हम जो एनालिसिस वाला पोर्शन है उसको पहले पढ़ेंगे, उस स्पेशली उसमें भी कैलकुलस। लेकिन किसी भी चीज़ को पढ़ने के लिए मैथमेटिक्स में आपको Sets की नॉलेज होनी चाहिए, बिना सेट के आप काम कर ही नहीं सकते। अल्टीमेटली आप सेट ही पढ़ रहे होते हैं थ्रू आउट इंटायर डिस्कशन में, कैसे उस पर बात करते हैं। सो, पहले सेट क्या है, ये सेट अपने आप में ही काफ़ी ब्यूटीफुल चीज़ है, इसके बारे में आप सभी को पता है। Set is the well defined collection of objects. अभी वेल डिफाइंड क्या है, मतलब इसमें भी कितना कंक्रीट बात की गई है, कितना प्रिसाइजली इसको डिफाइन किया गया है। मैथमेटिक्स हम कोई भी बकवास नहीं करते, एकदम बहुत ही प्रिसाइजली चीज़ों को डिस्कस कर रहे होते हैं। जैसे कलेक्शन भी कैसा होना चाहिए, वेल डिफाइंड। अगर मैं ये बोलूँ collection of happy person in India, तो ये आप हैप्पी किसको कहोगे? इस ये तो वेल डिफाइंड ही नहीं, इसी में एम्बिग्यूटी है। अगर आप यहाँ तक बोल दो कि जो हंस रहा है हम उसको हैप्पी बोलेंगे, तो जब आप सेट लिखने जाओगे ना, हो सकता तब तक उसका मूड खराब हो जाए, तब तक वो उदास हो जाए, आप लिख ही नहीं सकते। तो बहुत ही प्रिसाइज और कंक्रीट बात हम यहाँ पर करेंगे। सेट बहुत ही अपने आप में काफ़ी ब्यूटीफुल चीज़ है, well defined collection of objects. मैं यहाँ पर सेट को अभी नहीं पढ़ा रहा हूँ, सेट को हम मॉडर्न अलजेब्रा के साथ इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। और मैं ये प्री अजम्पशन लेके चल रहा हूँ कि सेट आपको आता ही है, आप सभी ग्रेजुएट हैं, बीएससी करके आए हैं, सेट के बारे में आपको अच्छे से पता है। सेट के बाद हम करते क्या हैं, इनकी अलजेब्रा, इन पे ऑपरेशन, यूनियन, इंटरसेक्शन एटसेट्रा, ये सारी चीज़ें। उसके बाद कोई भी सेट है, सेट आपने डिफाइन कर दिया तो सेट को पढ़ा कैसे जाता है? सेट को पढ़ने के दो अप्रोच हमारे पास हैं, दोनों अप्रोच पे बात करते हैं। एक अप्रोच है अलजेब्रा पॉइंट ऑफ व्यू से और दूसरी अप्रोच है सेट को पढ़ने का एनालिसिस पॉइंट ऑफ व्यू से। अब दोनों में डिफरेंस देखिए किस तरीके से का होता है। अलजेब्रा पॉइंट ऑफ व्यू से हम कोई भी दो एलिमेंट हमने सेट के लिए इनको हम कंपोज करने की कोशिश करते हैं, इनको मिक्स्ड करने की कोशिश। किसी रूल के अकॉर्डिंग हमने इन दो एलिमेंट को कंपोज करा, लेट अस अज्यूम कंपोज करने के बाद ये एलिमेंट सेट के अंदर ही रहा, इस बात पे हमारा ज़्यादा फोकस होता है। आप लोग जानते भी होंगे, इसी को हम क्लोजर प्रॉपर्टी या बाइनरी ऑपरेशन भी बोलते हैं। On the other hand analysis में हम करते क्या हैं, कोई भी दो एलिमेंट्स अगर हमने लिए हैं, उन दो एलिमेंट्स के बीच की डिस्टेंस, वो एलिमेंट्स कितने दूर हैं, तो हमारा फोकस इस बात पे होता है। तो अलजेब्रा में हम दो एलिमेंट को कंपोज करने की कोशिश करते हैं और एनालिसिस का पूरा नजरिया क्या है, डिस्टेंस पे, जिसी का एडवांस जनरलाइज वर्जन जो है वो मीट्रिक है।
और उसके बाद चाहे आप अलजेब्रा में जाओ, इसके बाद हम यहाँ पर पढ़ते फंक्शन ही हैं, या फिर एनालिसिस में जाइए, यहाँ पर भी आप पढ़ते फंक्शन ही हो। तो अल्टीमेटली फंक्शन की ही स्टडी होनी है। और फंक्शन भी क्या है, स्पेशल टाइप ऑफ रिलेशन। और रिलेशन क्या है, एक Cartesian product A B, A cross B का सबसेट है। तो अल्टीमेटली सेट का ही डिस्कशन चल रहा होगा पूरे इंटायर डिस्कशन में। अभी हमारा फोकस इस बात पे है, एनालिसिस पॉइंट ऑफ व्यू से हम इसको डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि हम कैलकुलस को हैंडल करने वाले हैं, जो एनालिसिस का एक ये पोर्शन है। सो प्योर मैथमेटिक्स की बैकबोन ही ये एनालिसिस है, रियल एनालिसिस। रियल एनालिसिस और मॉडर्न अलजेब्रा, बिना इसके आप मैथमेटिक्स में कुछ कर नहीं सकते। अब एनालिसिस पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा देखें इसमें डिफरेंस क्या है। मैं दो सेट लेता हूँ, इनके बारे में आपको पता है, ये है एक natural number, ये है एक इंटीजर। ये दो सेट हैं, इन दो Sets में क्या डिफरेंस है कोई बता सकता है? ये one <clears throat> one sided one way traffic नहीं है, ये जो क्लासरूम है ये वन टू वन ये इंटरेक्शन है बेसिकली। मैं अभी मैंने बात बोली भी थी कि learning is a mutual process, आपका इन्वॉल्वमेंट इसमें होना बड़ा ज़रूरी है, अदरवाइज ये फिर कुछ खास इसका इम्पोर्टेंस रह, रहता नहीं है। सो, जो भी रिस्पॉन्ड करना चाहते हैं फील फ्री होके आप रिस्पॉन्ड करिए। इन दोनों में कोई Difference?
Excuse me sir.
Yes.
Sir natural number and integer plus minus zero ये सब।
अच्छा, मैं क्वेश्चन पूछता हूँ, मुझे तो थोड़ा सा ये नेटवर्क इश्यू है शायद मैम आपकी साइड से। क्या ये दोनों सेट बराबर हैं?
No no sir, natural number zero से स्टार्ट होता है।
बाकी स्टूडेंट्स, बाकी लोग भी इन्वॉल्व हो सकते हैं। क्या ये दो सेट बराबर हैं?
सर सॉरी, natural number one से स्टार्ट होता है, मुझे लगा whole number.
ओके, नहीं, natural number है मैम। ये दोनों सेट देखिए, एनालिसिस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप बात करेंगे तो ये दोनों सेट बराबर जैसे ही हैं। कैसे? आप देखिए यहाँ पर ये natural number है, ये आपका इंटीजर है। आप काउंट करिए तो जरा natural number वन से काउंट करेंगे तो मैं इंटीजर में जीरो काउंट कर रहा हूँ। आप दूसरा नंबर लाइए टू, मैं अगला इंटीजर माइनस वन ले आता हूँ। आप कोई अगला natural number लाइए थ्री, मैं इंटीजर वन लाता हूँ। फोर को मैं टू से माइनस टू, फाइव को टू से एंड सो ऑन। अब आप यहाँ पर जो भी natural number लाएंगे मैं उसके कॉरस्पॉन्डिंग यहाँ पर आपको डिफरेंट इंटीजर प्रोवाइड कर दूंगा। ना ये खत्म होने वाले हैं, ना ही ये खत्म होने वाले हैं।
ये जो परसेप्शन है यही चाहिए हमें एनालिसिस में। ये दोनों सेट बराबर जैसे ही हैं। मैं बहुत डिटेल में इस पे नहीं जा रहा हूँ, एनालिसिस भी आपके सिलेबस में है, हम वहाँ पर काउंटेबिलिटी टॉपिक पढ़ेंगे, वहाँ पर इसको अच्छे से डिस्कस करेंगे इस टॉपिक को। बस मैं ये देखना, ये बताना चाह रहा हूँ कि एनालिसिस पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ों को देखते कैसे हैं। अगर इसी चीज़ को मैं अलजेब्रा के सेंस में पूछूँ, in algebra, algebra point of view से अगर इसको पूछ, इसको डिस्कस करा जाए तो तब आप क्या कहेंगे? तब क्या इनमें कोई डिफरेंस है? ऑफ कोर्स तब इसमें ह्यूज डिफरेंस है। natural number का set with respect to addition group नहीं बनता है और integer with respect to addition ये ग्रुप फॉर्म कर जाता है। सो, हम बट हम यहाँ पर एनालिसिस पढ़ रहे हैं तो एनालिसिस पॉइंट ऑफ व्यू से हमारी सोच क्या होनी चाहिए? डिस्टेंस जो मैं बात कर रहा हूँ, और डिस्टेंस भी यहाँ पर यूजुअल डिस्टेंस चलेगी थ्रू आउट। डिस्टेंस को अलग अलग तरीके से डिफाइन किया जा सकता है, उस पर नहीं जा रहा हूँ। जो हम यूजुअली डिस्कस करते हैं डिस्टेंस का जो सेंस आपके दिमाग में बना है real number system पे जो हम डिस्कस करते हैं, तो उसी डिस्टेंस की हम बात यहाँ पर कर रहे हैं। कुछ फंडामेंटल Sets पे मैं आता हूँ। आप सभी लोगों ने ये सेट पढ़े हैं। This is the set of natural number. इसमें कैसे एलिमेंट्स हैं? सारे counting number one two three four and so on. Another set is set of whole number. ये कुछ फंडामेंटल सेट है, ये natural number का ही सेट है, इसमें जीरो भी इंक्लूड कर दिया जाता है तो ये whole number हो गया। नेक्स्ट सेट ऑफ इंटीजर जो अभी हमने डिस्कस करा था, zero plus minus one plus minus two and so on. Set of rational, set of rational सभी को पता होगा, पी अपॉन क्यू के फॉर्मेट में। अच्छा, कई लोगों को लग रहा होगा ये काफ़ी बेसिक है, आप थोड़ा सा मेरी मजबूरी भी समझिए, मैं सभी लोगों को ये साथ में लेके चल रहा हूँ, तो स्टार्टिंग में आपको ये काफ़ी बेसिक लगेगा, लेकिन धीरे-धीरे जैसे हम आगे बढ़ेंगे आपको डेफिनेटली कुछ ना कुछ नया सीखने को, नया जानने को मिलेगा। जहाँ पर क्यू डज not zero और पी क्यू क्या होने चाहिए, यहाँ पर दोनों, अ, इंटीजर से आने चाहिए। नेक्स्ट है आपका irrational number. Irrational number के बारे में आप सभी लोग जानते हैं अच्छे से। वो नंबर जो रैशनल नहीं है, बेसिकली जिनको पी अपॉन क्यू के फॉर्मेट में आप नहीं लिख सकते हैं। Next is real number. Real number क्या होता है? real number रैशनल और इरेशनल का कॉम्बिनेशन, दोनों का यूनियन बेसिकली। जब भी कोई नंबर आपका पूछा जाए, ध्यान दीजिए real number है क्या, या तो रैशनल होगा या तो इरेशनल होगा, ये दो सारे नंबर आपको आते हैं। तो कोई भी नंबर आपके सामने हो, क्योंकि रियल एनालिसिस पे इसकी बहुत ज़रूरत पड़ेगी हमें, तो आप उसको कैसे देखेंगे? आप उसको देखेंगे वो नंबर या तो रैशनल है या फिर इरेशनल है, क्योंकि real number अपने आप में कुछ नहीं है। Real number is a union of rational and irrational. तो numbers की एनालिसिस आप कैसे करेंगे? कोई भी नंबर पिक कर, करना है, नंबर दिया जाए तो माइंड में ये आना चाहिए कि रैशनल है या फिर इरेशनल है, और रैशनल इरेशनल के बारे में आप अच्छे से जानते होंगे। ये बेसिक स्ट्रक्चर था, basic fundamental set, elementary set, number system के बारे में जो सारी चीज़ें हैं। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये जो इसका डेवलपमेंट है तो बेसिकली हमारा फोकस इनिशियल स्टेज में मैथमेटिक्स के डेवलपमेंट में इक्वेशंस पे रहा, वो भी पॉलिनोमियल इक्वेशन, क्योंकि ओवर सिंप्लीफाइड जो इक्वेशन स्टार्टिंग में दिखी वो पॉलिनोमियल इक्वेशन, तो उनके रूट्स पे, उनको सॉल्यूशंस पे लोगों का ज़्यादा मैथमेटिशियंस का फोकस रहा। natural number हमारे पास थे तो लोगों को इस तरीके के इक्वेशन सामने आए, x plus one equal to zero, इसका सोल्यूशन, सोल्यूशन मीन्स x की वैल्यू, क्या वैल्यू प्लग इन करें कि जो इस इक्वेशन को बैलेंस कर दे, सेटिस्फाई कर दे। ध्यान दीजिए प्लीज, आपके पास केवल और केवल natural number है अभी, आप ऐसे अज्यूम कीजिए, और इस इक्वेशन का सोल्यूशन चाहिए मुझे, तो क्या होगा इसका सोल्यूशन, इस इक्वेशन का solution, there does not exist any natural number, right, such that x plus one equal to zero नहीं करेंगे। तो इसीलिए हमने नए नए नंबर सिस्टम को एक्सटेंड करा, नया number system natural sorry इंटी सॉरी whole number का सिस्टम, जहाँ पर इसका सोल्यूशन अब प्रोवाइडेड है, क्योंकि जीरो हमारे पास है नंबर सिस्टम में, तो यहाँ पर जीरो प्लग इन करेंगे, सॉरी एक्सटेंड सॉरी मैंने की, अगर आप इसमें जीरो प्लग इन करेंगे तो आपको क्या दिखेगा, zero plus one, one equal to one, ये बैलेंस दिख जाएगा इक्वेशन। नेक्स्ट, अब आपके पास ऐसे अज्यूम करें कि केवल होल नंबर तक ही आपके पास है और नंबर सिस्टम का एक्सटेंशन आपको पता ही नहीं, तो लोगों के सामने ऐसे इक्वेशंस भी सामने आई। अब इसका सोल्यूशन चाहिए मुझे, x क्या सेटिस्फाई क्या रखूं कि वन आ जाए और होल नंबर है, तो मतलब टू में कुछ एड ऑन हो रहा है और आंसर वन आ रहा है, टू में कुछ नेगेटिव चीजें ही एड ऑन हो रही होंगी, तो यहीं से नया नंबर सिस्टम एक्सटेंड किया गया इंटीजर। अब इस सिस्टम के अंदर इसका सोल्यूशन प्रोवाइडेड है, आप क्या रखेंगे यहाँ पर, माइनस वन रखेंगे तो इसका आंसर मिल जाएगा। यहाँ तक ठीक है। फिर इस तरीके के इक्वेशंस लोगों के सामने आए, x plus x equal to one, x की वैल्यू क्या प्लग इन करी जाए कि ये इक्वेशन का रूट्स मिल जाए मुझे सोल्यूशन। तो ध्यान रखेंगे देंगे इंटीजर, अगर अभी तक आप इंटीजर तक ही हैं तो इसका सोल्यूशन मिलने वाला है नहीं। इसका सोल्यूशन कब मिलेगा, फ्रैक्शन में आने वाला है। तो लोगों ने सिस्टम को जनरलाइज करा set of rational number. Rational number तक बात नहीं बनी, लोगों के सामने ऐसे इक्वेशंस भी सामने आए, x square equal to two. अब इसके सोल्यूशन क्या मिले मुझे? There does not exist any rational number, कोई rational number आपको नहीं मिलेगा इसका सोल्यूशन में, क्योंकि इसका सोल्यूशन है क्या? रूट टू। तो वहीं से irrational number आई, क्योंकि इसमें रूट टू, रूट थ्री इस टाइप के नंबर होते हैं। तो ये जो बेनिफिट हमें मिल रहा है एक्सटेंशन का, नंबर सिस्टम जैसे जैसे हमने एक्सटेंड किए तो हमें बेनिफिट क्या मिल रहा है, हम वैरायटी ऑफ इक्वेशंस को सॉल्व कर पा रहे हैं, उनके रूट्स हमारे पास अवेलेबल हैं। Is this clear? ये बताइए क्लियर है? अच्छा आप ये बताइए, क्लास में हो, मीटिंग में? मैं डिस्कनेक्ट हो गया था शायद। ऑडिबल हूँ मैं प्रॉपरली?
Yes sir.
कहाँ कहाँ तक सुना आपने?
Real number.
लास्ट तक आ गया था irrational number.
Real number.
Irrational number, ठीक है। ये जो ज, इसका एक्सटेंशन तक क्लियर है ना, ऑडिबल था मैं वहां तक? नंबर सिस्टम के
Yes sir.
Yes sir.
एक्सटेंड से हमें वैरायटी ऑफ इक्वेशंस के रूट्स मिलते हैं। ये बेनिफिट तो हमें होता है एक सिस्टम से सेट ऑफ नेचुरल से होल नंबर में जाने पर, होल नंबर से इंटीजर्स में जाने पर, ये सारी चीज़ें हमें बेनिफिट मिली। आप इनका नोटिस करेंगे तो इनके बीच में जो रिलेशनशिप आपको दिखेगा वो कुछ ऐसा दिखेगा। इंटीजर ये इसका सबसेट है, this is the rational, sorry rational. ध्यान दीजिए रैशनल और इरेशनल अलग ही फैमिली के मेंबर हैं, तो वो उनमें दोनों में सबसेट और सुपरसेट वाला कंसेप्ट नहीं आएगा। And this is the real number. तो इस एक सेट से दूसरे सेट में मूवमेंट जब हमने किया तो हमें बेनिफिट क्या मिला है वो सारी चीज़ें आपको पता है। तो क्या-क्या चीज़ें हमें मिली हैं मैथमेटिक्स में या फिर जीवन में। एक चीज़ बड़ी कॉमन है, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। आप एक सिस्टम से दूसरे में तो गए, आपको बेनिफिट मिले, आपके रूट्स ऐसे इक्वेशंस के जो अवेलेबल नहीं थे उस सिस्टम में उन इक्वेशंस के रूट्स भी मिले, लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी प्रॉपर्टीज भी हैं जो हमने मिस आउट कर दी, जो प्रॉपर्टीज हमने खो दी। बात उन प्रॉपर्टीज पे करते हैं। पहली चीज, और ये क्या है ये आप खुद सोच सकते हैं, कोई इसमें बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत ही बेसिक सी चीज है। natural number से जब हम होल नंबर पे जाते हैं तो हम क्या मिस आउट कर जाते हैं, ध्यान दिया कभी इस, इसके बारे में?
natural number में देखिए, जब आप कोई भी दो नंबर ऐड करते हैं तो आउटपुट जो भी आएगा वो क्या होता है, टू और थ्री से बड़ा। आउटपुट हमेशा टू और थ्री से बड़ा आएगा ना। दो natural number, कोई भी दो natural number ऐड करो, आउटपुट हमेशा ऐड करने पर बड़ा आने वाला है। होल नंबर में जरूरी नहीं है, आप देख लीजिए, एक टू लीजिए, एक जीरो लीजिए, जब आप ऐड करेंगे आउटपुट वही आ गया, बड़ा नहीं आया उनमें से। नेक्स्ट प्रॉपर्टी, आप होल नंबर और इंटीजर में, यहाँ पर आप नोटिस करेंगे होल नंबर या natural number, उसमें एक खास बात है, उसमें स्टार्टिंग पॉइंट पता है आपको, और इंटीजर में स्टार्टिंग पॉइंट भी नहीं पता। कोई बता सकता है स्मॉलेस्ट इंटीजर? बता सकते हो? नहीं। We don't know starting point in Z, integers में ये भी नहीं पता है। अच्छा, natural number में स्टार्टिंग पॉइंट तो पता है, एंड पॉइंट बता सकते हो सबसे लार्जेस्ट natural number?
नहीं सर।
नहीं बता सकते। ये कोई भी सबसे लार्जेस्ट natural number हमें पता ही नहीं। अच्छा, इन्फिनिटी मत बोल देना, कई लोग अगर ऐसा सोच रहे हो तो। Infinity is not a number, infinity number नहीं है। कोई लार्जेस्ट नंबर नहीं है, मतलब natural number जो है ना वो खत्म ही नहीं होते हैं। आप कोई भी बड़ा, सबसे बड़ा natural number लाओ, मैं उससे मैं एक ऐड करके बता दूँगा। तो जो natural number खत्म नहीं होते हैं, ये जो बेसिक सा थॉट है मैथमेटिक्स में, इसी को बड़ा फैंसी लैंग्वेज में बोला जाता है। Natural number are not bounded above. Real analysis में पढ़ेंगे हम, क्योंकि यहाँ पर एनालिसिस का पोर्शन भी है आपका, ये जो बाउंडेड अबव बाउंडेड बिलो है। अभी इसको होल्ड करिए, वहाँ पर हम इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। अब मेरा फोकस इस बात पे है, जब हम इंटीजर से रैशनल पे आते हैं, हम कौन सी प्रॉपर्टी लूज कर देते हैं। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टी है, इसी प्रॉपर प्रॉपर्टी भी बहुत बढ़िया क्वेश्चन बन सकता है। मतलब वो फीचर जो इंटीजर के पास है लेकिन rational number के पास नहीं है। अच्छा, एक चीज और मैं क्लियर कर दूँ यहाँ पर, आप मैथमेटिक्स की क्लास में हैं तो मैथमेटिक्स की क्लास में पहली डिमांड माइंड को ओपन कर कर रखिए, खुद सोचिए। ये जो मैं पूछ रहा हूँ इसको वहाँ मत ले जाइए कि किसी टेक्स्ट बुक में किसी जमाने में हमने पढ़ा था या नहीं, नहीं, उसी समय अभी एक्टिव मोड में रहिए, सोचिए, ये सोचिए कि ये चीज़ें हमारे सामने अब भी चल रही हैं, तो अभी सोचना आप शुरू करिए। बिना सोचे आप मैथमेटिक्स में बहुत अच्छा कुछ कर नहीं पाएँगे, तो ये हैबिट धीरे धीरे आप डालिए। I repeat, वो प्रॉपर्टी जो इंटीजर के पास है लेकिन रैशनल के पास नहीं है।
चलो मैं ही थोड़ा सा हेल्प करता हूँ। टू के बाद नेक्स्ट इंटीजर क्या आएगा? अगला इंटीजर टू के बाद। यार फिर से एग्जिट हो गया क्या? टू के बाद अगला इंटीजर। हम्म देखो ऐसे क्वेश्चन मत तो थोड़ा सा इतना पॉज मत लीजिए, इनको तो जल्दी जल्दी बता दीजिए, या बताना नहीं चाह रहे कि ये क्या क्वेश्चन पूछ दिया, हमारे लेवल का पूछिए ऐसा।
थ्री होगा। थ्री आएगा इंटीजर।
ऑफ कोर्स थ्री आएगा। टू के बाद अगला rational number बताओ तो कितना? थ्री। टू पॉइंट वन नहीं है rational number. P upon Q के फॉर्म में लिख सकते हो आप उसको। क्या है वो? टर्मिनेटिंग rational number क्या होते हैं? टर्मिनेट, ईदर टर्मिनेटिंग और रिपीटिंग। ये तो टर्मिनेट कर दी, कर जाएगा, डेसिमल एक्सपेंशन लिखेंगे जब आप इसका, और डेसिमल एक्सपेंशन ही तो है, ये तो टर्मिनेट कर गया, ये तो पी अपॉन क्यू के फॉर्म में लिखा जा सकता है। So this is the rational. तो आप इतना टू के बाद सीधे थ्री में कहाँ जा रहे हो, बीच में बहुत सारे रैशनल पड़े हैं इसके। अच्छा मैं ये बता देता हूँ, टू एंड थ्री के बीच में इनफाइनाइटली मैनी रैशनल प्रेजेंट है, इनफाइनाइटली मैनी। लेकिन मेरा क्वेश्चन क्या है, टू के जस्ट बाद वाला rational number. सोचिए और आंसर रिपोर्ट करिए। हम्म two point two point one, इससे पहले का बता दूँ मैं आपको, two point zero one. Decimal expansion इसका रिपीट सॉरी टर्मिनेट कर गया ना, सो पी अपॉन क्यू के फॉर्म में लिखा जाएगा। So of course this is also rational number. बाकी लोग भी इन्वॉल्व होइए प्लीज।
डिफाइन नहीं कर सकते।
इनफाइनाइट हो सकते हैं।
सॉरी,
सर इनफाइनाइट हो सकते हैं ऐसे तो two point zero zero one, two point zero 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 one.
हाँ ऑफ कोर्स infinite है, वो तो मैं बोल ही रहा हूँ, टू एंड थ्री के बीच में इनफाइनाइटली मैनी rational number है। मेरा क्वेश्चन है टू के जस्ट बाद वाला rational number
डिफाइन ही नहीं कर पाएँगे।
डिफाइन नहीं कर पाएँगे। ओके, अच्छा, दो, कई बार दो चीजें माइंड में आती हैं इस कंसेप्ट में कि टू के जस्ट बाद वाला रैशनल नंबर है, होता तो है, लेकिन हमें नहीं पता क्या है। अगला स्टेटमेंट, टू के जस्ट बाद वाला कोई रैशनल नंबर होता ही नहीं है। बताओ कौन सा सही है? I repeat, पहला स्टेटमेंट, टू के जस्ट बाद वाला रैशनल नंबर होता तो है लेकिन हम नहीं जानते वो क्या है। और दूसरा स्टेटमेंट, टू के जस्ट बाद वाला रैशनल नंबर एग्जिस्ट ही नहीं करता।
सर पहले वाले से।
पहले वाला ही होगा सर।
पहला वाला सही है। अब देखिए थोड़ा सा, पहला वाला सही है का मतलब आप क्या कहना चाह रहे हैं? टू के जस्ट बाद वाला रैशनल नंबर है लेकिन हमें नहीं पता वो क्या है, राइट? यही है ना?
Yes sir.
Okay, अब let's see, ये real number लाइन है, यहाँ पर टू है, यहाँ पर थ्री है। टू के जस्ट बाद वाला मैं कोई एक real number ले लेता, सॉरी rational number ले लेता हूँ, वो मुझे नहीं पता क्या है लेकिन कोई तो होगा वो। So let us assume two के जस्ट बाद वाला यहाँ पर ये जो रेड कलर का दिख रहा है ना, ये है वो number, let us assume L. आप कहेंगे आपने तो टू के जस्ट बाद बोला था, आप इतना दूर क्यों मार्क कर रहे हैं? आप ऐसे समझिए माइक्रोस्कोप से जूम इन करके मैंने इसको लिख रखा है, वो टू के जस्ट बाद में ही है वो नंबर। अगर एग्जिस्ट करेगा तो यही तो होगा, वो कुछ भी होगा हमें नहीं पता, तो मैंने उसको आर्बिट्रेरी कोई एल सिंबल दे दिया क्योंकि फिक्स नहीं पता ना मुझे क्या है वो। अगर ये रैशनल है तो हम जानते हैं दो रैशनल नंबर का सम भी रैशनल होता है। सो टू प्लस एल जो नंबर आएगा वो अगेन एक रैशनल नंबर होगा। और किसी रैशनल नंबर को अगर आप टू से डिवाइड करते हैं तो वो अगेन एक रैशनल नंबर आएगा। तो जब मैं इसको डिवाइड करूँगा तो ये एक रैशनल नंबर, तो ये है क्या? ये टू एंड एल जो था उसके बीच का एक मिड पॉइंट आ गया, ये टू और थ्री एल के बीच का। तो उस पॉइंट को अगर मैं मार्क करूँ वो ये पॉइंट कहीं यहाँ पर आ जाएगा। तो आपने बोला था टू के जस्ट बाद वाला नंबर एल है, लेकिन मैंने एक ग्रीन कलर का एक एल वन एक नंबर और दे दिया टू के जस्ट बाद वाला। सिमिलरली अगर आप एल वन को टू के जस्ट बाद वाला रैशनल नंबर मान, मानते हैं तो मैं ऐसे इन दोनों का एवरेज लेके फिर उससे पहले एक नंबर ले आऊँगा। तो हेंस प्रूव्ड कि टू के जस्ट बाद कोई रैशनल नंबर एग्जिस्ट ही नहीं करता है। ये बड़ी अजीब सी चीज है, लेकिन डाइजेस्ट कर लो इसको। मैथमेटिक्स में बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो हमने ऑब्वियस ले रखी हैं कि ये तो बहुत ऑब्वियस है, कि ये तो हो जाएगा, लेकिन आप देख रहे हो कैसी कैसी चीजें हैं।
अगर हम टू एक्सक्यूज मी सर,
यस,
इसका मतलब ये है कि किसी भी नंबर के बाद भी कोई एग्जिस्ट नहीं करता rational
नहीं नहीं नहीं, ये नहीं बोला मैम मैंने, ये ये नहीं बोला।
नहीं मतलब बात तो यही है ना। जैसे हम टू टू और थ्री के बीच में डिस्कस कर रहे थे तो हमें कोई मिला ही नहीं।
टू नहीं नहीं, कोई नहीं मिला। देखिए थोड़ा सा मिसकंसेप्ट हो रहा है, मैं इसको क्लियर कर देता हूँ। टू और थ्री के बीच में इनफाइनाइटली मैनी rational number हैं, वो मैं अभी भी बोल रहा हूँ है। वो क्या क्या है? Two point zero one, two point zero zero one करते जाइए ऐसे। लेकिन मेरा क्वेश्चन क्या था? टू के जस्ट बाद वाला, टू के जैसे टू के जस्ट बाद वाला इंटीजर क्या था? थ्री था। तो ऐसी टू के जस्ट बाद वाला, टू और थ्री के बीच में uncountable, sorry not uncountable, infinitely many rational number हैं, लेकिन टू के जस्ट बाद नहीं, नहीं होता rational number. ये कहना चाह रहा हूं मैं। उसके बहुत दूर आगे कोई होगा, वो तो है, मुझे पता है टू पॉइंट जीरो जीरो वन है, टू पॉइंट के बाद आप वन लैख जीरो लगा के वन कर दो वो है, लेकिन जस्ट बाद नहीं ना, फिर भी उनमें गैप है। डेंसिटी देख रहे हो कितनी भयंकर है इनमें,
जी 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 समझ में आ गया सर।
समझ में आ गया ना? ओके वेरी गुड। सो आगे चलते हैं। अब मेरा क्वेश्चन है लास्ट, क्यू तक हमने पढ़ा, रैशनल से जब हम रियल में मूवमेंट करते हैं तो हमें देखा था बेनिफिट तो कितने सारे थे, लेकिन वो कौन सी प्रॉपर्टी है जिसको हम लूज कर जाते हैं? एक तो अरिथमेटिक ऑपरेशन है, जैसे क्यू में one by two plus one by three को आप ऐड करेंगे तो फाइव बाई सिक्स, क्योंकि दोनों रैशनल थे पी अपॉन क्यू में ऐड किया जा सकता है। लेकिन यहाँ पर real number में इरेशनल ले लेता हूं मैं, रूट टू और रूट थ्री, इनको ऐड करके बता सकता है कोई कितना आता है?
सर रूट टू की वैल्यू पुट करेंगे प्लस रूट थ्री की वैल्यू ऐड करके वैल्यू आ जाएगी।
ओहो नाइस, चलो ये डाउट तो तुम्हारा सही था। इससे क्या होगा कि इसीलिए मैं कहता हूँ कि इसमें इन्वॉल्व हुए हो ये इंटरेक्शन, ये जो बेसिकली लर्निंग है क्लासरूम, ये one sided one way traffic नहीं है। इसमें जितना आपका इन्वॉल्वमेंट होगा उतनी ज़्यादा चीज़ें क्लियर होंगी। ये जो थॉट है आपका, ये एक लेमैन के लिए बहुत बढ़िया थॉट है कि ऐसा होना चाहिए, रूट टू की वैल्यू रख देता हूँ या रख देती हूँ एंड रूट थ्री दोनों को ऐड करके आंसर मिल जाएगा। कितने लोग अग्री कर रहे हैं इस स्टेटमेंट से? चलो मैं ही बता देता हूँ।
सर एक्यूरेट तो नहीं मिलेंगे वो तो अभी ज़्यादा मतलब
एग्जैक्टली एग्जैक्टली यस, नहीं नहीं कर पाओगे मैम आप इसमें। देखो क्यों नहीं कर पाओगे इसके बारे में देख लीजिए। जब आप रूट टू की वैल्यू लिखेंगे ना, रूट टू का जब डेसिमल एक्सपेंशन, ये है क्या? irrational number है। irrational number की स्पेशलिटी पता है? डेसिमल एक्सपेंशन इनका कितना भयंकर होता है। भयंकर बोल रहा हूँ मैं। irrational number बहुत ही डेंजरस चीज है। क्यों डेंजरस है जरा देखो। चलो मैं इरेशनल को ही थोड़ा सा यहाँ पर एक्सप्लेन कर देता हूँ।
आपके क्वेश्चन के बहाने कई लोगों को ये चीज़ क्लियर भी हो जाएगी। रूट टू के बारे में देख लीजिए, रूट टू इरेशनल नंबर है, one point four one four dot dot dot. ये कैसा नंबर है? Non terminating and non repeating. Termin terminating का मतलब एक एक स्टेज के बाद रुक जाए, जैसे 1.261 ये टर्मिनेट कर गया इसका डेसिमल एक्सपेंशन, आगे नहीं बढ़ेगा। रिपीटिंग का मतलब 1.33333, डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेट तो नहीं करा ले, लेकिन रिपीट कर गया है, इसीलिए इसको 1.3 बार लिख लेते हो आप ना। तो ये वैरायटी और ये वैरायटी दोनों कौन सी वैरायटी हैं, इनको हम रैशनल नंबर बोलते हैं। irrational number क्या होते हैं? जो रैशनल ना हो, मतलब जो फर्स्ट कैटेगरी भी ना हो और वो सेकंड कैटेगरी भी नहीं हो, उसने ये भी नहीं होना चाहिए, ये भी नहीं होना चाहिए। तो इन दोनों में डिफरेंस क्या है? इसका डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेट कर जाता है, इसका रिपीट कर जाता है, तो दोनों नहीं होने चाहिए, मतलब उसने टर्मिनेट भी नहीं करना चाहिए, रिपीट भी नहीं करना चाहिए। Non terminating and non repeating. Root two आपके सामने रखा है। अब एक खास बात यह है, आपको लग रहा होगा फोर वन ही रिपीट कर रहा है, नहीं, रिपीट नहीं करता और टर्मिनेट भी नहीं करने वाला है, डॉट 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 है। तो मतलब जब ना ये रिपीट करेगा ना ये टर्मिनेट करेगा, तो एक स्टेज के बाद आप बता पाओगे लास्ट में नंबर होगा कैसा? नहीं, हमें पता ही नहीं है। irrational number इतनी डेंजरस चीज है, उसका जब आप डेसिमल एक्सपेंशन लिखेंगे तो एक स्टेज के बाद आप बता ही नहीं पाएँगे वो नंबर क्या लिखा गया है, उसमें डिजिट्स क्या आने वाले हैं। तो जब मुझे ये नहीं पता कि रूट टू में एक स्टेज के बाद क्या नंबर है, रूट थ्री में क्या है, तो ऐड करके कैसे बताओगे? सो irrational number की स्पेशलिटी ये है, तो इसीलिए हम ये एडिशन जानते ही नहीं है। पहली बात तो ये अरिथमेटिक ऑपरेशन लूज कर जाता है। दूसरी इससे ब्यूटीफुल चीज जो है काउंटेबिलिटी। मैं इसको फिर से रोक रहा हूँ, ये काउंटेबल होते हैं, ये अनकाउंटेबल, क्योंकि रियल एनालिसिस में हमने डेडिकेटेड एक चैप्टर है इस पे बेस्ड, उसको हम वहाँ पर पढ़ेंगे। तो अभी तक के लिए इतना जान लीजिए। क्लियर है? क्लियर हुआ है root two and root three वाला जो बता रहे थे कई स्टूडेंट्स इसमें? ठीक है, बेसिक सा कंसेप्ट है।
Yes sir.
Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> ये आज की क्लास थोड़ा सा फाउंडेशनल क्लास है, बहुत ही बेसिक चल रहा होगा, लेकिन यकीन मानिए आप धीरे धीरे जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे डेफिनेटली आपको मजा आएगा और बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा। सो, हमारा पूरा फोकस चल रहा था यहाँ पर इक्वेशंस पे, और इक्वेशन जब हमारे पास इतना इम्पोर्टेंट है, सो एक छोटा सा एक्सप्रेशन देना चाह रहा हूँ मैं बेसिकली, या फिर इक्वेशंस के बारे में मैं कुछ पूछना चाह रहा हूँ। इक्वेशंस पे हमारा फोकस पूरा नंबर सिस्टम के एक्सटेंशन में हमने इसी थॉट को यूज भी किया था, कैसे हमें पॉलिनोमियल इक्वेशंस के रूट्स मिलते हैं जब हम अपने नंबर सिस्टम को एक्सटेंड कर रहे होते हैं। So my question is, what is an equation?
अच्छा, कई स्टूडेंट्स जनरली कहते हैं, कई बार मैंने देखा भी है क्लासरूम में, मैं बहुत बार कई कोई न्यू क्लासरूम हो, यस
सर जिस नंबर जो जो नंबर ऐसे लिखे जा सके जिसके दो साइड हों left right
left right, basically आप ये कहना चाह रहे हो जिसमें इक्वालिटी आती हो, राइट, जिस
जी सर।
सर जै, सर जैसे x plus two is equal to one.
जिसमें इक्वल इक्वल साइन हो, yes, x plus two equal to one, ये आपने एग्जाम्पल दे दिया, बिल्कुल ठीक है। और आप ये बेसिकली एक स्टूडेंट ने ये बोला कि जिसमें इक्वालिटीज होती है, दो साइन होते हैं, उसको हम इक्वेशंस, उसको इक्वेशन बोल देते हैं। तो जनरली यही थॉट आता भी है माइंड में, तो मैं इसी चीज़ को लिख भी देता हूँ, x square plus x plus one, x square plus x plus one, ये दो साइड हैं, मैंने यहाँ पर इक्वालिटी यूज कर दी। Is this equation?
No sir.
तो फिर आप तो यही कह रहे थे। अच्छा, ये क्यों नहीं है इक्वेशन?
सर ये तो कैंसिल हो जाएँगे ज़ीरो ज़ीरो हो जाएँगे दोनों साइड।
तो आपने यही तो बोला फिर, जिसमें दो साइड हो मतलब इक्वालिटी हो जिस एक्सप्रेशन में, तो मतलब थोड़ा सा रिफाइन करने की जरूरत है ना जो आप बोल रहे हैं।
तो जी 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 सर उसमें एग्जिट नहीं करेगा वो।
यस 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 एग्जैक्टली। तो बेसिकली इक्वेशन में होती है, यहाँ पर आप इक्वेट तो कर रहे हो किसी फंक्शन को, लेकिन दोनों फंक्शन आइडेंटिकल हैं। सो, जब आप किसी दो नॉन आइडेंटिकल फंक्शन को इक्वेट करते हैं तो वो इक्वेशन बनता है नॉन आइडेंटिकल फंक्शन। जैसे एक फंक्शन लिख लेता हूँ मैं एक्स स्क्वायर प्लस वन, एक लिख दिया मैंने सिक्स एक्स, इसको इक्वेट कर दो, दिस इज एन इक्वेशन। आप इसको ऐसे लिख सकते हैं ना, minus six x plus one equal to zero. Clear है? ये मेरा ये इक्वेशन है नॉन आइडेंटिकल फंक्शन को जब इक्वेट करते हैं। अच्छा, एक चीज और देखिए, sine square x plus cos square x equal to one, ये इक्वेशन है।
Yes sir.
बाकी स्टूडेंट्स
No sir ये इक्वेशन नहीं है।
तो ये क्या है, क्या है फिर?
इक्वेशन नहीं है सर।
यस, कोई बोलना चाह रहा है, दिस इज द आइडेंटिटी. इसीलिए आपने बेसिक क्लासेज में आपने इसको ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी करके पढ़ा भी होगा, ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन नहीं पढ़ी होगी, राइट? तो जो बेसिक डिफरेंस है आइडेंटिटी और इक्वेशन में, वो जो डिफरेंस है उसी पे बात करते हैं। किसी भी इक्वेशन जो भी होगी, उस इक्वेशंस के जो रूट्स होंगे, जो उसके बेसिकली सॉल्यूशंस होंगे, वो क्या होते हैं? Equation has finite solutions.
वेयर एज जो आइडेंटिटी होती है, identity has infinitely many solutions. आप कहेंगे इसके सॉल्यूशन क्या हैं? आप x की कोई भी वैल्यू रखिए real number में से, हर कोई x के लिए सेटिस्फाई करेगा। चाहे आप अगर एंगल में रखना चाहते हो zero degree, thirty degree, forty five and so on, या फिर रेडियन में रखना चाहते हैं तो कोई भी x रख लीजिए, ये हमेशा सेटिस्फाई करेगा। लेफ्ट साइड हमेशा वन के बराबर आएगी। सो मेजर डिफरेंस आपका आइडेंटिटी और इक्वेशन में यही है। इक्वेशन के फाइनाइटली मैनी रूट्स होते हैं और आइडेंटिटी के इनफाइनाइटली मैनी रूट्स। ये जो बेसिक आइडिया था इस पे बेस्ड एक न्यूमेरिकल मैं आपके सामने रख रहा हूँ और मैं सभी लोग ट्राई करिए प्लीज़। अच्छा, क्लास आप मैथमेटिक्स की क्लास में बैठे हैं तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ सभी कॉपी पेन लेके बैठे होंगे, कोई कहानी जैसी यहाँ पर चलती है नहीं। तो मैथमेटिक्स का एक थंब रूल है, the only way to learn mathematics is do mathematics. जब तक आप खुद आप खुद पेन नहीं चलाएंगे आप कुछ बहुत अच्छा कर नहीं पाएंगे। सो क्वेश्चन है, given that three sorry given that these are real constants, there are real constants means कोई real number की बात कर रहे हैं, real constants a, b, c and d, such that the identity lambda x square plus 2xy plus y square is equal to ax plus by of whole square plus cx plus dy of whole square hold for all x, y belongs to real number, full stop. This implies option A, lambda is equal to minus 5, option B, lambda greater than equal to 1, option C, lambda is lies between 0 to 1, and option D, there is no such lambda. ये जो क्वेश्चन है <clears throat> इसी थॉट पे बेस्ड है, आइडेंटिटी वर्सेस इक्वेशन पे बेस्ड। मैंने ये क्वेश्चन जानबूझकर इसलिए लिया है क्योंकि मैं इससे ये बताना चाह रहा हूँ कि हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कैसे क्वेश्चन को अप्रोच करेंगे।
कॉम्पिटेटिव एग्जाम में क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करना है, क्वेश्चन को आप किस तरीके से अटेम्प्ट करते हैं ये इस बात पे फोकस करना है। फिर आप कहेंगे अटेम्प्ट करने और सॉल्व करने में क्या डिफरेंस है? ह्यूज डिफरेंस है। सॉल्व करके हमें रिसर्च थोड़ा ना करनी है, वहाँ पर दिखाना थोड़ा ना है कि इतने बढ़िया तरीके से हमने सॉल्व करा है। ये ऑब्जेक्टिव एग्जाम है, ओएमआर शीट में रोबोट चेक करते हैं कॉपी को, आपने सही ऑप्शन टिक करने हैं। अब वो कैसे भी करें आप सही ऑप्शन टिक, उससे कोई फर्क नहीं पड़ना है। तो ये अटेम्प्ट करने का स्टाइल हमारा डिफरेंट होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? क्योंकि कॉम्पिटेटिव एग्जाम की पहली डिमांड टाइम मैनेजमेंट। आपको लिमिटेड टाइम पीरियड में जितना जल्दी आप रिस्पॉन्ड करते हैं, जितने जल्दी क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, बाकी पोर्शन के लिए उतना ज़्यादा आपको टाइम मिलेगा। अदरवाइज आपने एक क्वेश्चन सॉल्व कर लिया और पाँच मिनट ले ले लिए हैं और खुश हो गए आपकी मैंने ये सॉल्व कर लिया, तो खुश नहीं होना है, वो आपका सिलेक्शन वहीं रोक देगा अगर आप एक क्वेश्चन में इतना टाइम दे रहे हैं तो। तो हमें यहाँ पर यही सीखना है कितनी जल्दी हम क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करते हैं। तो आज पहली क्लास है, मैं क्वेश्चन आज ले नहीं पाऊंगा, लेकिन कल की क्लासेस से हम यही सीखेंगे भी किस तरीके से अप्रोच करना है, how to approach. तो ये चीज़ आपको सीखने को यहाँ पर मिलेगी। फिलहाल इस क्वेश्चन पे वापस आते हैं। ये क्वेश्चन ये कह रहा है, ये जो एक्सप्रेशन दिया है उसने बोला है आइडेंटिटी है। आइडेंटिटी की स्पेशलिटी क्या होती है? आइडेंटिटी है तो इसके इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन होंगे। तो आप यहाँ पर जो ए बी सी डी दे रखे ना यहाँ पर ये, इसको आप अपने मन से सब्स्टिट्यूट कर दीजिए, फिक्स कर लीजिए इसको, अदरवाइज ये बड़ा लेंदी हो जाएगा सॉल्व करना। ए बी सी डी क्या है? रियल कांस्टेंट है। तो मैं इनको बहुत ही आसान सा नंबर दे देता हूँ, A equal to B equal to दोनों को वन ले ले लेता हूँ और सी और डी दोनों को जीरो। जैसे ही मैंने ये सब्स्टिट्यूट करा तो आइडेंटिटी क्या बन के आ गया, जरा देखो इसमें, lambda x square plus two x y plus y square is equal to क्या बनेगा ये? ये तो हो जाएगा ए बी दोनों वन है तो x plus y of whole square plus C D zero है तो जीरो हो जाएगा, तो इसका कोई इंपॉर्टेंस बचा नहीं। तो राइट साइड को आप ओपन कर सकते हो, बढ़िया सा फॉर्मूला है वो, x square plus y square plus twice of x into y. और ये आइडेंटिटी है तो आइडेंटिटी मैंने किसको बोला था? जब हम दो आइडेंटिकल फंक्शन को इक्वेट करते हैं तो आइडेंटिटी बनती है। दो आइडेंटिकल फंक्शन को इक्वेट करते हैं तो नोटिस करेंगे ये दोनों आइडेंटिकल हैं तो पक्की बात है इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर लैम्डा क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए। वाई स्क्वायर वाई स्क्वायर है, two x y two x y है, तो लैम्डा को वन होना चाहिए, तभी तो आइडेंटिकल बनेंगे। और उसने बोल रखा है आइडेंटिटी है, क्वेश्चन पढ़िए, अपने मन से नहीं कह रहा हूं मैं। तो लैम्डा इज वन फिक्स्ड कर रखा था मैंने, ध्यान दीजिए, तो रिजेक्ट करेंगे ऑप्शन। लैम्डा माइनस फाइव है, नहीं। लैम्डा और जीरो के वन के बीच में नहीं, लैम्डा एग्जैक्टली वन। ये कह रहा है कि क्या कोई लैम्डा एग्जिस्ट नहीं करेगा, कर रहा है, लैम्डा वन है, तो ऑप्शन बी ऑटोमेटिक करेक्ट। तीन रिजेक्ट कर दिए, बी करेक्ट।
कितने लोगों को समझ में आए?
सर मुझे।
ठीक, अच्छा। और आप नोटिस करेंगे ये क्वेश्चन पता है कहाँ पूछा गया है? अब देखिए क्या था इस क्वेश्चन में और किस एग्जाम में पूछा गया है। सभी लोगों को पता होगा एग्जाम, पता है ये कौन सा एग्जाम होता है? ठीक है, तो मैंने मैं वो, वो एग्जाम करा ही नहीं रहा हूँ, मैंने क्वेश्चन जानबूझकर इसलिए लिया है, मैं इस क्वेश्चन के की हेल्प से आपको ये समझाना चाह रहा हूँ अटेम्प्ट कैसे करते हैं।
Yes sir.
मैंने सॉल्व नहीं करा क्वेश्चन को, मैंने पुट करके हैंडल कर दिया, तीन रिजेक्ट कर दिया, चौथा ऑटोमेटिक सही। टाइम बचा लिया इसने मेरा। यही करना है, यही सीखना है हमें इसमें। तो आगे बढ़ता हूँ मैं इसमें। तो ठीक है, इस अप्रोच को हम फॉलो करेंगे, हर बार हम ऐसे ही कोशिश करेंगे जो क्वेश्चन ऐसे होंगे। और कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आप देखेंगे काफ़ी ट्रिकी क्वेश्चन बनते हैं, तो मैक्सिमम क्वेश्चन आप इसी तरीके से कर सकते हो। बस उसके लिए आपको थोड़ा सा फाउंडेशन स्ट्रांग होना चाहिए। अगर किस ये क्वेश्चन मैंने कैसे करा, फाउंडेशन देखिए कितना बेसिक थॉट मैंने यूज करा। अब जिस स्टूडेंट को जिस स्टूडेंट को अगर आइडेंटिटी क्या होती है ये नहीं पता है, वो कर ही नहीं पाएगा इसको। तो मैंने आइडेंटिटी यूज करा, उसकी डेफिनेशन क्या थी, जब हम दो आइडेंटिकल फंक्शन को इक्वेट करते हैं, तो यहाँ पर मैंने यही तो करा है, दोनों आइडेंटिकल होने चाहिए, तो लैम्डा जस्ट वन कर दो। खैर ये हम सीखते रहेंगे आगे, बस एक एक डेमोन्स्ट्रेशन था, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> मैं बात कर रहा था real numbers number system की, इन सभी को प्लॉट करता हूँ मैं एक real number लाइन, सभी ने पढ़ी होगी real number line, basic classes में हम पढ़ते हैं इसको, हम क्लास नाइन्थ नाइन्थ से ही पढ़ना शुरू कर देते हैं। तो मैं प्लॉट करता हूँ यहाँ पर एक real number लाइन, एक ही इमेजिनरी लाइन है, ध्यान दीजिए real number लाइन आपको कहीं फिजिकल वर्ल्ड में दिखेगी नहीं, ये एक इंसान के दिमाग की बेहतरीन क्रिएटिविटी है, ये एक इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है। सो, मैं प्लॉट करता हूँ, सबसे पहले natural number प्लॉट कर देता हूँ मैं इसमें, जैसे zero sorry one two three four and so on चलता रहेगा। फिर आप होल नंबर प्लॉट करते हैं तो जीरो भी आ जाएगा। फिर अगर आप इंटीजर करते हैं तो ये तो चलेंगे ही, इधर नेगेटिव भी आने लगेंगे।
ये जो आइडिया है प्लॉट करने का, हम ये यूजुअल डिस्टेंस पे करते हैं, जो डिस्टेंस लेने का हमारा स्टाइल है। अब आप फ्रैक्शन जब आप प्लॉट करेंगे तो फ्रैक्शन में वन बाई टू टाइप के भी नंबर आएँगे, फ्रैक्शन भी आने लगेंगे, तो फ्रैक्शन आएँगे तो फ्रैक्शन इनके बीच में होंगे और वो बेसिकली अब आप rational number भी लाएँगे। और मैंने बोला था ना rational number क्या होते हैं, दो real number या दो numbers के बीच में infinitely many rational numbers lie करेंगे, तो इस तरीके से। लेकिन infinitely many real number line है तो इसमें अभी भी गैपिंग दिखेगी आपको। गैपिंग क्यों दिखेगी? क्योंकि real number क्या होते हैं, rational as well as irrational. अभी इरेशनल मिसिंग है, तो जब आप irrational number भी प्लॉट करोगे तो ये जो गैपिंग है ये फुलफिल हो जाएगी। तो गैपिंग जब फुलफिल हो जाएगी तो आपको कुछ दिखेगा नहीं इसमें। अब आप ऐसे समझ लीजिए जो ग्रीन कलर की जो वायर थी उसका कलर ही गायब हो गया, इतनी डेंसिटी, तो कहीं पर भी कुछ नहीं दिखना अब जब आपने पूरा का पूरा real number प्लॉट कर दिया इसमें। अगर इसमें से एक भी नंबर आपने पिक करा real number लाइन से तो उस वायर का कलर ग्रीन कलर दिखने लग जाएगा आपको, मतलब उसमें गैप आना शुरू हो जाएगा। तो ध्यान देंगे इस चीज़ को। तो ये real number लाइन है, बहुत ही डेंस, इसमें बहुत ज़्यादा डेंसिटी कौन लाता है इसमें, रैशनल एंड इरेशनल। अब मैं इस real number लाइन का एक छोटा सा लाइन सेगमेंट पिक करता हूँ, कहीं से भी पिक कर लीजिए आप, यहाँ से लेके सपोज मैंने ये पिक करा, ये जो ये है इसको मैंने पिक करा, या फिर कोई छोटा सा आप पिक कर लीजिए, इसका एक पीस, इसका एक सेगमेंट, मैंने उसको माइक्रोस्कोप से जूम इन करके यहाँ पर रख दिया। ये है क्या, ये real number लाइन का एक लाइन सेगमेंट, एक छोटा सा पीस है। अब इसकी स्टडी करते हैं हम। मैं फॉर एग्जांपल यहाँ मैंने लिया वन और यहाँ पर लिया मैंने फोर, तो इसमें डेफिनेटली टू भी होगा और यहाँ पर कहीं पर थ्री भी होगा। अब इस पीस की स्टडी करते हैं अच्छे से। अब आप मुझे बताइए इस पीस में वन से लेके फोर तक का जो छोटा सा सेगमेंट है इसमें कितने नंबर हैं, कितने real number हैं इसमें, फाइनाइट या infinite?
Infinite.
Infinite.
Of course infinite है। ध्यान दीजिए मैंने इंटीजर का पीस नहीं लिया है, वो मैंने उसको कहाँ से लिया है, real number लाइन सेगमेंट को कट करके लिया है। और real number में तो इतनी डेंसिटी होती है, दो नंबर के बीच में अनकाउंटेबल रैशनल हो जाते हैं और इरेशनल, खैर अनकाउंट, सॉरी रैशनल काउंटेबल होते हैं, इरेशनल अनकाउंटेबल। फाइनाइट पे ही काम चलाओ फिलहाल। दो, कोई भी दो नंबर आप लेंगे तो उसके बीच में आपको इनफाइनाइटली रैशनल भी दिखेंगे और इनफाइनाइटली irrational number भी दिखेंगे। तो बेसिकली इतनी ह्यूज डेंसिटी के साथ जब आएगा तो ये तो इतना बड़ा सा सेगमेंट है। तो इस लाइन सेगमेंट का एक छोटा सा पीस ये पिक कर दिया आपने, दिख रहा है छोटा सा ये, इसके अंदर भी इनफाइनाइटली मैनी नंबर है, ये तो इतना बड़ा है। और वन, अब इसमें जो ये नंबर है इन्हीं को मैं कलेक्ट करता हूँ, इन्हीं के कलेक्शन बनाता हूँ। सारे के सारे नंबर को जब मैं प्लॉट करूँगा तो फॉर एग्जांपल अब मैं इसको जनरलाइज कर देता हूँ, वन टू थ्री फोर ना लेके यहाँ पर कोई पॉइंट ए, यहाँ पर कोई पॉइंट बी लिया, तो इस पूरा लाइन सेगमेंट में जितने नंबर हैं इसको लिखने की मैं कोशिश करता हूँ। तो इसको लिखने का काफ़ी फैंसी स्टाइल भी है, मैथमेटिकल स्टाइल, हम उसको ऐसे लिखते हैं, close interval A to B. Basically मैं मैं क्या डिफाइन कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर इंटरवल्स डिफाइन कर रहा हूँ। इंटरवल्स के साथ हम बहुत ज़्यादा काम करने वाले हैं क्योंकि हर जगह ये अपीयर होंगे। तो ए बी क्या है, ए बी आपको दिख रहा है ना, ये पूरा का पूरा लाइन सेगमेंट। <clears throat> अब इसी पीसेस को डिफरेंट स्टाइल में लोगों ने सोचा, इसको अलग-अलग तरीके से इसके साथ छेड़छाड़ करने की कोशिश करी। एक तरीका ये भी हो सकता है, तो मैं उसको ऐसे लिख सकता हूँ, ए और बी के बीच में वो सारे real number जो ए और बी में के बीच में हो और इंक्लूड करते हो एंड पॉइंट को भी। अब दूसरा स्टाइल, ए और बी जो एंड पॉइंट है उनको हटा के उनके बीच के सारे नंबर डाल दो।